आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ पे बोला है कि जो एल्केन और alkynes होते हैं वो आपके unsaturated hydrocarbons है and they undergo electrophilic addition reactions. और उसमें क्या होता है, electrophilic addition reaction. In alkenes addition occurs in one step while in alkyne addition occur in two step. Alkenes में एडिशन एक ही स्टेप में होता है और अल्काइन में दो स्टेप में। Alkene show geometrical isomerism but alkyne do not. Alkenes जो हैं वो geometrical isomerism शो करते हैं बट alkynes नहीं करते। Alkynes are more acidic than alkene which are more acidic than alkane. हमारे alkynes alkene से ज़्यादा एसिडिक हैं और alkenes आपकी एल्केन से भी एसिडिक हैं। Both alkene and alkyne can be prepared by electrolysisofsodium orpotassium salt of carboxylic acid. अब आपका क्वेश्चन है कि which of the following molecule can exhibit the geometrical isomerism. यहाँ आपको दो molecule गिवन है, 2-Methylbut-2-en-1-ol and 3-Methyl-but-2-en-1-ol। तो अगर मैं लिखूं तो ये मेरा ए एंड ये हमारा बी। अब इनमें से कौन सा हमारा geometrical isomerism शो करेगा, आपको यहाँ पे ये चीज़ बतानी है। हम पहले क्या करते हैं, इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। ये आपको क्या कह रहा है, ए में आपका है 2 मिथाइल, यहाँ पे हम लिख लेंगे 2 मिथाइल ब्यूट 2 ईन और ये मेरा 1 ओल। अब मैं यहाँ सेकंड की बात करूँ तो सेकंड में हमारा क्या है, यहाँ 3 मिथाइल, ये हमारा क्या है 3 मिथाइल, यहाँ पे ब्यूट 2 ईन 1 ओल, ठीक है। अब यहाँ पे आपसे क्या पूछा है, geometrical isomerism. तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ किसकी, geometrical isomerism की, तो बेसिकली उसमें हमें क्या देखना होता है, यहाँ पे देखना है कि सिस और ट्रांस। geometrical isomerism में आपका क्या आता है कि आपका सिस और ट्रांस दो तरीके की कॉन्फ़िगरेशन आपकी पॉसिबल है। तो जिसमें आपका सिस ट्रांस बनता है वो हमारा क्या होता है, शो करता है geometrical isomerism. जैसे सपोज ये मेरे पास इस तरीके से है, यहाँ हमारे पास सब्स्टिट्यूएंट है। अब यहाँ पे आपके पास क्या है ए, सपोज यहाँ पे मेरे पास क्या है बी, एंड यहाँ पे मेरे पास ए है और यहाँ पे भी बी। अब अगर ये दोनों आपके क्या है सेम साइड पे है तो ये मेरा हो गया सिस। सिमिलरली अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं कि यहाँ पे मेरा ए और यहाँ पे मेरा ए और यहाँ पे मेरा बी और यहाँ पे मेरा बी, अब आप क्या देख सकते हो कि यहाँ पे आपका ये क्या है अपोजिट है, तो ये आपका क्या होता है ट्रांस, इसको हम बोलते हैं ट्रांस। हमें वही चीज़ देखनी है। अब इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो ब्यूट यानी 4 कार्बन, तो 1 2 3 4, सेकेंड पे आपका डबल बॉन्ड होगा ईन, एंड 2 पे आपका क्या है यहाँ मिथाइल है, 1 पे आपका क्या कह रहा है ओल, यानी कि आपका ये क्या है सी एच टू, इधर आपका ओ एच।
ये इस तरीके से है, यहाँ एक हाइड्रोजन होगा और सी एच थ्री होगा, ये इसका स्ट्रक्चर हुआ। अब अगर मैं इसका ड्रॉ करूँ तो देखो ये मेरा कार्बन, डबल बॉन्ड कार्बन, इसके पास एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक मिथाइल है, इस कार्बन के पास आपका एक मिथाइल है और यहाँ पे मेरा C H two O H है। अब अगर आप देखो तो ये दोनों मिथाइल आपके कहाँ है, सेम साइड है, तो अगर ये सेम साइड है तो ये आपकी कौन सी कॉन्फ़िगरेशन हो गई, सिस। अब अगर मैं इसको इस तरीके से लिखूं सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे मैं मिथाइल ड्रॉ कर दूं और यहाँ पे हाइड्रोजन कर दूं, सिमिलरली यहाँ पे मैं मिथाइल ड्रॉ कर दूं और यहाँ पे मैं C H two O H कर दूं। अब यहाँ पे आपके दोनों मिथाइल क्या है, अपोजिट है, तो ये आपका क्या है, ट्रांस, तो यानी कि ये तो आपका सिस ट्रांस शो कर रहा है, तो ये आपका geometrical isomerism शो करेगा। अब सेकंड की बात करते हैं तो सेकंड में आपका क्या है, यहाँ पे थ्री मिथाइल यानी one two three four, third आपका थर्ड पे मिथाइल है, सेकंड पे आपका ईन है एंड वन पे आपका ओ यानी कि ओ एच ग्रुप है, तो ये आपका इस तरीके से हो जाएगा, यहाँ पे एक हाइड्रोजन होगा, सिमिलरली यहाँ पे आपका इस तरीके से सी एच थ्री। अब अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो मेरा सी डबल बॉन्ड सी, इस कार्बन पे मेरा मिथाइल है और इस कार्बन पे मिथाइल है, एंड यहाँ पे आपका इस कार्बन पे हाइड्रोजन है और इस पे आपका C H two O H है। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो इस कार्बन पे दोनों मिथाइल है और यहाँ पे आपका हाइड्रोजन और एक आपका C H two O H है, तो क्या ये आपका geometrical दिखाएगा, क्योंकि आपका ये दोनों क्या है, सेम है। जब ये दोनों सेम है और ये दोनों आपके डिफरेंट है तो अब ये तो इस कार्बन पे है, तो यहाँ पे या यहाँ पे भी आपका क्या होना चाहिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा आपका ए बी ए बी, इस तरीके की कॉन्फ़िगरेशन आपकी होनी चाहिए। बट यहाँ पे आपका देखो तो ये दोनों ही डिफरेंट है और यहाँ पे मिथाइल मिथाइल है, तो ये तो सेम कार्बन पे है। अगर ये मिथाइल यहाँ पे होता तो आप सिस ट्रांस दिखा सकते थे, तो ये आपका सिस और ट्रांस नहीं शो करेगा। अब तो हमारा कौन सा शो करेगा, आपका जो फर्स्ट है वो आपका यहाँ पे geometrical isomerism शो करेगा। Okay guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।